नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। ias pcs ki taiyari kitne sal Karni chahiye, ये कुछ लोगों ने पूछा है। देखिए, मेरे हिसाब से ये इंडिविजुअल पे डिपेंड करना चाहिए, उसको अपनी खुद की पर्सनालिटी का आकलन करना चाहिए, अपनी सेल्फ एनालिसिस करनी चाहिए, अपनी पढ़ने की क्षमता देखनी चाहिए, जो आईएएस और पीसीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको देखना चाहिए, सिलेबस को देखना चाहिए और अपना आकलन खुद करना चाहिए कि भाई कितने दिन मुझे लग सकते हैं। civil services ki taiyari का दूसरा नाम है पेशेंस, लेकिन पेशेंस का यह मतलब नहीं है कि भाई जीवन भर तैयारी करते रहो, क्योंकि अगर देखिए अब इस, ये सब चीज़ें आपके एनवायरनमेंट, आपके बैकग्राउंड, आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है, किस तरह के छात्र रहे हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। कुछ ऐसे एग्जाम्पल भी आपको देखने को मिल सकते हैं समाज में जो 8 साल बाद हुए, 9 साल बाद हुए, 10 साल बाद हुए, 5 बार प्री निकला फिर सिलेक्ट हुए, तो लोगों ने किया है, ऐसा नहीं कि कर ही नहीं सकते हैं। ये आपके सोचने का तरीका है, आपकी इंडिविजुअल सबकी अपनी अपनी पर्सनालिटी है, सारी चीज़ें आपको अपने हिसाब से डिस्कस करनी चाहिए। हाँ, ये एक जरूर है, मेरी जो सजेशन अगर कुछ लोग मांगे तो देखिए, अगर आप अर्ली थोड़ा एज में करते हो, अर्ली मतलब कि 25 या 30 के अंडर में अगर आप करते हो, तो मेरे हिसाब से अगर आप लग के करो, तैयारी जब भी करो लग के करो, इतना अपने दिमाग में थोड़ा सा एक फ्रेमवर्क रखो कि भाई ये 2-3 साल है मेरे पास, इसमें मैं फोड़ दूँगा, लगातार लग दो, फिर तो ये समझ लो कि करो, करो या मरो वाली स्थिति आ गई है यहाँ पे। जब करो तो पूरा बिल्कुल जी जान से करो, सारा सर्वत्र वहीं झोंक दो, इस तरह से करो। और फिर भी अगर जो है नहीं निकल रहा है तो आप कहीं और जो है अपना, अगर मान लीजिए फाइनेंशियल दिक्कत हो सकती है, मान लो आप बहुत रिच फैमिली से हो, घर में जो है कारखाने चल रहे हैं, फैक्ट्री चल रहा है, जीवन का एम आई है कि नहीं भाई I S A PCS बनना है, तो लगो, फिर कौन रोक सकता है आपको, ठीक है। लेकिन अगर ऐसी फैमिली वाले लोग, अगर आपने देखा होगा तो ये वाले लोगों की ज़्यादातर, अ, रुचि नहीं रहती है ias pcs में जाने में, क्योंकि वो लोग जीवन की सच्चाई भी जानते हैं। बाकी ias pcs का जो सपना है एक्चुअली वो कौन देखता है, ज़्यादातर लोअर मिडिल क्लास का या फिर मिडिल क्लास के लोग देखते हैं। अगर आप एक चीज़ कभी भी ये कोशिश करना जानने की, कभी भी जो रिच क्लास है या फिर सुपर रिच क्लास है, हाई नेटवर्थ जो इंडिविजुअल्स हैं, वो लोग नहीं जाते हैं कभी ias pcs में, उसके रीजंस होते हैं। अगर आप जो है थोड़ा बहुत भी न्यूज़ व्यूज़ पढ़ते हो, एडिटोरियल पढ़ते हो, तो चीज़ें समझ में आती होगी। थोड़ा मेच्योरिटी के साथ सब समझ में आने लगता है कि क्या प्रोपेगेंडा है, किस तरह से क्या चीज़ें चल रही हैं। कोचिंग इंडस्ट्री में कई लोग ऐसे भी हैं जो बहुत मीठा मीठा बोल के प्यार से आपका काट देते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। कुछ ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो मेरी तरह हैं, जो सीधे सीधे जो है आके बता देते हैं और फिर आप लोग मुझे ट्रोल वोल करते रहते हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं तो भाई अपना, अपना काम करूंगा। इस कई सारे सीरियस छात्र मुझसे जो क्वेश्चन पूछते हैं मुझे बताने पड़ते हैं, तो ये चीज़ है, ठीक है। तो ये जो उम्र वाला है कि भाई टाइम कितना होना चाहिए, ये आपको डिसाइड खुद करना है। सारे लोगों का आप जो है राय ले सकते हैं, एक्सपर्ट का गाइडेंस ले सकते हैं। अपनी खुद की जब तक आप एनालिसिस आकलन नहीं कर लेंगे कि क्या मैं कर सकता हूं कि नहीं, एक बार पेपर में फेलियर मिला उसको आप एक दो दिन सोचो, अगर सीरियस हो ना तो सोचोगे जरूर। जो सीरियस छात्र होते हैं ना वो एक दो दिन सोचते जरूर है कि क्या गलती क्या रह गई यार, क्या दिक्कत रहेगी, प्रैक्टिस नहीं करी मैंने, कि आंसर राइटिंग नहीं करी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को नहीं देखा, सिलेबस को नहीं देखा, टू द पॉइंट नहीं पढ़ा, इधर उधर ज्ञान बढ़ाने के चक्कर में पड़ गया इसलिए नहीं बन पाया, क्या चीजें गलत हो गई, ये आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा।
एक आइडियल मेरे हिसाब से ज़रूर है कि अगर आप अर्ली थर्टीज़ के अंदर जाते हो तो मेरे हिसाब से चार पाँच साल काफ़ी है। मतलब फुल डेडिकेशन कि अगर जब तैयारी करो तो और कुछ ना करो, ये वाली बात मैं बता रहा हूँ। और अगर फिर नहीं होता है, फिर थोड़ा थोड़ा जो है आप अपना कुछ जो प्लान वन बी है, स्टेट पीसीएस, कोई और एग्जाम्स, कुछ और जो है स्टार्टअप, यूट्यूब, टीचिंग या कुछ भी जो भी आप समझते हैं कि आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, वो आपको ज़रूर उसमें भी थोड़ा थोड़ा पार्टिसिपेट करना चाहिए। हाँ उसमें लेकिन ये है कि भाई जब तक आपकी एज है देते रहो उसमें लगातार जो है, जब क्योंकि इंटरेस्ट तो आपका है ही, वहां पे आपने टाइम तो दिया ही है, तो ये एटीट्यूड तो रखो ही कि भाई मैंने इसको टाइम दिया यार, अपना अपने जीवन के कुछ इंपॉर्टेंट क्षण, कुछ इंपॉर्टेंट साल दे दिए मैंने इसको, कुछ तो मुझे इससे इनकैश करना ही है। तो ये चीज़ें हैं। और अगर आप देखिए, कई लोग ऐसा होता है कि भाई तीस के बाद ही सोचते हैं, बत्तीस के बाद सोचते हैं, जब वो यूपीएससी मान लो एक बार कभी सपना था, एक दो साल किया, फिर प्राइवेट में लग गए, अपना बढ़िया पैसे से कमा रहे हैं, फिर बीच में जो है पैंतीस साल सैंतीस साल में एकदम से ये सपना जाग गया, कसक रही गई थी जो वो वापस आ गई कि अरे अभी तो चालीस साल एज है, चलो इधर दे लेते हैं तो तीन साल है। अगर इस टाइम भी आपके अंदर एक जज्बा है, पैशन है, मतलब अंदर से आपके आ रही है बात कि अरे कर तो सकता हूं यार मैं, क्या कर लेते हैं, चलो तो कर लो फिर, और क्या। इसमें देखो कोई भी मेरे हिसाब से कोई कुछ भी कहे, आपको अपनी बात अपने दिल की नहीं अपने दिमाग की बात माननी चाहिए। ठीक है, ये है मेरी तरफ से।